तो हे गाइस, आज मैं एक न्यू ब्लाउज डिज़ाइन बताने जा रही हूँ। उसके लिए हमने ये लंबाई रखना ब्लाउज का अपना रखा हुआ, ये चौड़ाई हमारा शोल्डर का है। शोल्डर हमने साढ़े पाँच इंच का रखा है और ये तीन इंच का हमें पूरे गैपिंग करके निशान लगा लेना है और यहाँ से कट करके निकाल लेना है। कट करने के बाद निकालने के बाद मेरा इस तरह से आएगा, दो पार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं कुछ डिज़ाइन बनाऊँगी तो इसलिए से मैं ये दो पार्ट कर ली हूँ। दो पार्ट हो गया तो मेरा ये यहाँ पर अस्तर लगा कर सिलाई करना है तो मैंने ये दो पार्ट ले लिया। और ये हमारा चा फाइव इंच का एक चौड़े पट्टी ली हूँ और लंबाई हमारी सोलह इंच का। दो पट्टी मैंने सोलह इंच का ले ली हूँ और चौड़ाई पाँच इंच के। इस तरह से हमें दो पार्ट इसमें से कर लेना है। ये दो पार्ट हो गया तो इस तरह से हमें फोल्ड करना है। तो यहाँ से हम ये फोल्ड कर लेते हैं। फोल्ड करने के बाद हमें यहाँ सिलाई लगानी है। तो ये इस तरह से मैंने जब फोल्ड किया और यहाँ से आधा आधा इंच मार्जिन रखते हुए हमें सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे मैं निशान लगा रही हूँ, फिर सिलाई लगा दूँगी। तो सिलाई हमारा हो चुका है। तो सीधा लगने के बाद हमें सीधे की तरफ़ पलट लेना है। तो उल्टे साइड मैंने सिलाई लगाया था, इस तरह मैं सिलाई सीधे की तरफ़ पलट ले रही हूँ। तो पलटने के बाद ये एक डेढ़ इंच का हमें एक पट्टी लेना है और इस तरह से हमें फोल्ड करने हैं। एक पैर का मार्जिन रखते हुए हमें सिलाई लगानी है। तो यहाँ से मैं जब मैं एक मार्जिन रखती हूँ एक पैर का और उसके बाद सिलाई लगा लेती हूँ। सिलाई लगाने के बाद हमें इस तरह से दो पार्ट कर लेना है। दो पार्ट करने के बाद हमें पलटना है सीधे की तरफ़। सीधे की तरफ़ हमें पलट कर फिर इसे रखना है। तो मैं दो पार्ट पलट ली हूँ। फिर ये मेरा दो पट्टी थी चौड़ी वाली, जहाँ पर बीस सौ बीस निशान लगानी है तो बीच का निशान मैंने लगा लिया है। तो दोनों पार्ट में मैं इस तरह से बीच का निशान लगा रही हूँ। तो लगाने के बाद इस तरह से हमारा कुछ आएगा। तो मैं यहाँ पर इसे छोटे छोटे प्लेट दूँगी, छोटे छोटे प्लेट देते हुए तो इस तरह से हमारा आएगा। तो यहाँ पे मैं सिलाई लगाती हूँ। तो ये ये पहला तो मेरा तैयार हो गया, मैं दूसरा इसी तरह से तैयार कर लेती हूँ। तो ये दूसरा पार्ट भी मैं इसी तरह से प्लेट मार कर चुन लगा कर सिल लेती है। जो मैं पतली पट्टी ली थी तो पतली पट्टी हमें यहाँ पर लगाना है। तो पतली पट्टी इस तरह से हमें पकड़ना है। यहाँ पे हम सुई से लगा सकते हैं या मशीन से। मशीन से पहले हम सिलाई लगा लेते हैं, उसके बाद मैं सुई से बना लूँगी। तो यहाँ पर यहाँ बिल्कुल बराबर हमने इस तरह से पकड़ा और एक सिलाई लगा लिया। फिर यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़ा मैंने कट कर लिया। तो ये मेरा दोनों पार्ट इस तरह से बनकर तैयार हो गया। अब यहाँ पर इस तरह से हमें रखना है। थोड़ा सा आधा इंच हमें छोड़कर बाकी यहाँ पर इस तरह से एक पार्ट मैंने रख लिया और यहाँ पर सिलाई लगाया। फिर दूसरा पार्ट हमें दूसरा पार्ट भी लेकर इस तरह से सिलाई। तो ये मेरा पहला पार्ट तो हो चुका है। और अब इसे मैंने फिनिशिंग देने के लिए मैंने ये जो अस्तर लिया था पतली पट्टी, तो यहाँ पर पतली पट्टी लगाकर हमें सिलाई लगानी है। तो यहाँ से मैंने पतली पट्टी लगाकर पूरे सिलाई लगा लेते हैं।
इस तरह से सिलाई लगाने के बाद हमें पीछे की तरफ़ पलट लेना है और एक सिलाई यहाँ से इस तरह से लगा लेना है। लगाने के बाद हमें पीछे की तरफ़ यहाँ से इस तरह से पलट लेना है। तो यहाँ से देखिए इस तरह से आया तो मुझे इस तरह से पलटना है, फिर एक सिलाई लगानी है। तो फिर यहाँ से एक सिलाई लगाने के बाद हमें दूसरा पार्ट में इसी तरह से बिल्कुल लगाना है। जिस तरह से मैंने इस पार्ट में लगाया है तो उस तरह से हमें दूसरे पार्ट में बिल्कुल इसी तरह से लगाना है। तो यहाँ देखिए इस तरह से हो चुका है हमारा। तो अब हम दूसरे पार्ट में भी इसी तरह से लगाएँगे। तो यहाँ से देखिए हम यहाँ पर रखते हैं और यहाँ से एक बराबर रख लेते हैं, बराबर फिर चौक से निशान लगाते हैं। उसके बाद ये पट्टी हम यहाँ पर इस तरह से बिल्कुल अटैच करते हैं। यहाँ पर मैंने रख लिया, फिर एक पट्टी तो मैंने लगा लिया, फिर दूसरी पट्टी मुझे बिल्कुल उसी तरह से रखना है। यहाँ पे मैंने रखा, फिर ये दूसरा पट्टी भी मैंने सिलाई लगाया, दूसरा पट्टी से सिलाई लगाया। फिर मैंने ये जो पतली पट्टी लिया था तो पतली पट्टी भी यहाँ से स्टार्टिंग से मुझे पूरा नीचे तक सिलाई लगाना है। तो यहाँ से देखिए मैं सिलाई पूरा लगा चुकी हूँ। तो जिस तरह से मैं उस पार्ट में सिलाई लगाई थी बिल्कुल फिनिशिंग करके, इसी तरह से मुझे इस तरह भी फिनिशिंग देना है। तो यहाँ से देखिए यहाँ इस तरह से पलटना है, पीछे की तरफ हमें पलट लेना है। पलटने के बाद एक सिलाई मारनी है। तो इस तरह से हमारा रेडी हो जाएगा। और यहाँ पर पीछे की तरफ से हमें सुई से तुरपन मार लेना है। तो पहले तो मैं सिलाई कच्ची सिलाई लगा लेती हूँ। कच्ची सिलाई के बाद मैं बाद में इसके तुरपन लगाऊंगी। तो सबसे पहले मेरा तो ये डिज़ाइन बनकर रेडी होने वाला है। यहाँ से देखिए सीधे से बिल्कुल अंदर के साइड मोड़ लेना है। तो ये हमारा हो चुका है। तो ये मेरा बैक डिज़ाइन बन चुका है। तो बैक डिज़ाइन बहुत ही प्यारा लग रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, आप सबको अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। यहाँ पर मैं इस तरह से फोल्ड करके तुरपन लगा दूँगी। यहाँ से इस तरह से मैंने फोल्ड किया और तुरपन लगा दूँगी। तो ये मेरी आस्तीन है। तो इस तरह से बाजू हमें एक न्यू ट्रेंड में चला है बाजू, इस तरह से मुझे लगाना है। तो बाजू की लंबाई मैं दस इंच रखूँगी और ये एक्स्ट्रा हमारा साढ़े पाँच इंच है। तो यहाँ से मैं दस इंच लिखी, फिर तीन इंच का मैंने वो रखा, फिर सात इंच का मेरी चौड़ाई है। जो हमारी आस्तीन का निशान है मैं वही रख रही हूँ, बाकी सब कुछ वैसे ही रहेगा। एक्स्ट्रा कपड़ा मैं फफ वाली बाजू बता रही हूँ। तो यहाँ पर चार इंच का एक मैंने निशान लगाया और यहाँ से भी चार इंच। तो इस तरह से मैंने चार इंच का निशान, फिर यहाँ से राउंड मारा। राउंड मारते हुए फिर यहाँ से हमने यहाँ से इस तरह से कर्व दिया। कर्व देने के बाद ये हो गया। तो मैं एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर निकाल ले रही हूँ। इस तरह से बाजू बनाने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो ये हमारा नेट का कपड़ा, नेट का कपड़ा हुआ है तो और ही सुंदर लगेगा।
तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा कट मार लेती हूँ, यहाँ से हमें सिलाई लगानी है। इसके बाद मैं ये खोलती हूँ, यहाँ से थोड़ा थोड़ा हमें चुन प्लेट देते जाना है। दोनों साइड से हमें इस तरह से प्लेट देना है। तो ये हमारा जो एक्स्ट्रा था फाइव इंच इसमें हमें एडजस्ट करना है। तो यही पब बनकर रेडी होता है। तो बहुत ही प्यारा लगता है इस समय ये ट्रेंड बहुत चल रहा है। बाजू भी ब्लाउज में बनाए या सूट में या कुर्तियाँ में तो बहुत ही प्यारी लगती है। तो इस समय बहुत लोगों ने मेरे बुटीक में आके बनवाया तो मैं सोचा एक यूट्यूब पर भी डाल दी हूँ तो बहुत ही प्यारा लग रहा था। मैं भी बनाई हूँ तो सुंदर बहुत लग रहा है तो मेरे कस्टमर को बहुत पसंद आया। तो उन्होंने ये तीसरा ब्लाउज बनवा रही हैं तो हमने कहा एक यूट्यूब पर भी हम अपलोड करते हैं। तो आप सबको अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो ये मैं पतली पट्टी ले ली हूँ और दो पार्ट कर लेती हूँ। एक दूसरे आस्तीन में लगाना है, दोनों आस्तीन में इस तरह से हमें लगाना है। तो पहली आस्तीन को मैं आप सबको दिखा रही हूँ। इसकी तरह यहाँ पर देखिए इस तरह से हमें सिलाई लगानी है और पूरे दोनों आस्तीन में हमें थोड़ा सा पट्टी लगाना है इसलिए क्योंकि ये पतला है तो हम पट्टी लगा देंगे तो और खूबसूरत लगेगा। तो एक इंच का ही हमें पट्टी रखना है तो इस तरह हमें कपड़ा निकाल लेना है जो बाकी है। तो बिल्कुल मैं सीधा कटिंग कर ली हूँ। सीधा कटिंग करने के बाद यहाँ से एक इंच रखना है तो इस तरह से यहाँ पर हमें फोल्ड करना है और ये सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाने के बाद हमें दोनों बाजू को इस तरह से रेडी कर लेना है, बाकी फिर ब्लाउज़ में हमें अटैच कर लेना है। तो इस तरह से हमें दोनों बाजू को रेडी करना है। रेडी करने के बाद हमें अपने ब्लाउज़ में अटैच करना है। तो यहाँ से देखिए इस तरह से हमें अटैच कर लेना है। तो ये हमारा ब्लाउज़ अटैच हो चुका है, रेडी हो चुका है। तो बैक डिज़ाइन और बाजू कैसी लगी, बाय बाय।